Hello and welcome to Bollywood वाला, I am Sonub दोस्तों, तानहाची ने धूम मचा रखा है बॉक्स ओफिस पर, the movie is absolutely rocking अभी थक 90.96 क्रोर का collection हुआ है बॉक्स ओफिस पर अब सवाल ये उठता है क्या आज के दिन, मतलब मकर संक्रांती के दिन क्या ये फिल्म 100 करोड का आखड़ा पार करेगी या नहीं आप लोगों को क्या लगता है, कॉमेंट बॉक्स में लिख कर बताना लेकिन मुझे लगता है, आज क्यों की मकर संक्रांती है, मतलब पार्शल हॉलिडे है ये फिल्म धम्माकेदार कलेक्शन करेगी बॉक्स ओफिस पर, 10 करोड से ज्यादा तो इसली कमा लेगी, मतलब 100 करोड का आखड़ा, अजित देविन के 100th फिल्म आज सेंचुरी जरूर मारके रहेगी कलेक्शन पर नजर रालते है, ताना जी का, from Friday, Friday को उपन होते है ये फिल्म Friday को ये फिल्म ने बनाया था, 15.10 करोड, Saturday को ये फिल्म ने बनाया था, 20.57 करोड Sunday को ये फिल्म ने बनाया था, 26.26 करोड, Monday को ये फिल्म ने बनाया था, 13.75 करोड और Tuesday को एक फिल्म ने बनाया 15.28 क्रोड मतलब Tuesday का collection, कल का collection, first day के collection से ज्यादा था, वाह क्या बात है, full marks to Ajay Devgan for making a film that showcases Tanaj's bravery in its full glory, छत्रपती शिवाजी महाराच's bravery in its full glory, Maratha जो गौरव है, बहुत अच्छे से दर्शा है इस फिल्म के द्वारा, मुझे लगता है, जैसे मैंने कहा, आज के दिन, यार, double digits में easily collections आ जाएगा, वही अगर चपा के हम बात करें, बहुत slow जा रहा है फिल्म, collections पर नजर डालते है, Friday को ताना जी के साथ ये film open हुआ तो, और Friday का collection था 4.77 क्रोड, Saturday को आया 6.90 क्रोड, Sunday को आया 7.35 क्रोड, Monday को आया 2.35 क्रोड, Tuesday को आया 2.55 क्र अभी तक double digits में फिल्म नही पाँचा है, let's wait and see कि आज मकर संक्रांती के दिन कुछ फाइदा हुता है क्यानी कुछ ज्यादा कालेक्शन आता है क्यानी कुछ ज्यादा कालेक्शन आता है क्यानी बॉक्स ओफिस लेकिन ताना जी जिस तरह से competition दे रहा है चपा को, it seems highly unlikely, for the moment it is Thanaji all the way and congratulations to Ajay, they've gone much well in advance for making a superb film, 100th film and the movie is all set to hit a century at the box office, for the moment this is Sonup signing off, bye-bye.